अरे भाई साहब, वो कौन सी कलम से RCB की किस्मत लिखी गई है? अब तक तो ये सिर्फ मैचेस हार रहे थे, लेकिन कल कल के मैच में तो ऐसा हारे कि आईपीएल का हाईएस्ट टोटल ही बनवा बैठे अपने अगेंस्ट। खौफ तो पहले से ही था कि RCB की बॉलिंग, SRH की बैटिंग, चिन्नास्वामी का मैदान, तो फिर हो गया RCB का कल्याण। अब तो यार बस एक ही तरीका रह गया RCB को रिवाइव करने का। इसे रिवाइव भी क्या ही मैं बोलूं, ये जागे ही कब थे। सबसे पहले तो हमारे कोहली को एक साइड करो, ठीक है। उसके बाद RCB की पूरी मैनेजमेंट चेंज करो, इनका होम ग्राउंड चेंज करो, सारे बॉलर्स को निकाल के फेंको और RCB टीम ही खत्म कर दो यार।
क्या हो गया तुम्हें? क्यों नहीं बोल रहे हो? कुछ तो बोलो।
नई टीम बना दो virat kohli के लिए, तभी आईपीएल जीत पाएंगे। अब तो ये जरा कल के मैच के बाद पॉइंट टेबल पर नजर डालो जरा, सारी टीम के पास एटलीस्ट चार पॉइंट तो है, लेकिन ये RCB अपना अलग दो पॉइंट्स के साथ बैठी है। ये हार्दिक पांड्या से कहीं करीबिया तो नहीं बढ़ा ली RCB वालों ने। मुझे तो लगता है ये आईपीएल को ऑर्गेनाइज करते हैं सिर्फ इसलिए कि सारी टीम RCB से लड़ लड़ के बस दो दो पॉइंट्स उनको थमा सके, और ऐसा काम करने में एक जो सुख की प्राप्ति होती है ना RCB वालों को।
मैं तो नहीं हूँ इंसानों में।
जिस टीम के कैप्टन ने मुंबई और चेन्नई जैसी टीम्स को साइलेंट कर दिया था, तो RCB वालों का फिर वो क्या हाल करते, कुछ अलग एक्सपेक्ट किया था क्या? RCB वालों का आपको पता है पहले से इस आईपीएल के सीजन में थोड़ा सा दुख चल रहा था कि उनका हाईएस्ट दो रन वाला जो रिकॉर्ड है वो टूट गया, वो भी दो बार, और इस बार फिर से इस मैच में टूट गया, अब तो RCB के सामने ही। ये कौन सा मजाक है भाई, जिस रिकॉर्ड को तोड़ने में बारह साल लग गए थे वो लगातार एक आईपीएल के सीजन में इतनी बार टूट रहा है। और बोलो जय शाह की इससे बढ़िया हो सकती है कोई स्क्रिप्ट?
यार की गैल चले काफला कारा का।
अभी कुछ दिनों पहले जो मैच हुआ था मुंबई और सनराइजर्स हैदराबाद का, उस मैच में पाँच सौ तेईस रन बने थे और उसको हम कह रहे थे भाई हाईएस्ट रन है, और इस मैच में पाँच सौ पचास बना दिए उन्होंने। ये क्या चल रहा है भाई, टी ट्वेंटी चल रहा है, कोई मजाक चल रहा है? पाँच सौ पचास यहाँ पे रन बन जा रहे हैं, थर्टी नाइन बॉल में बंदा हंड्रेड मार के चला जा रहा है, हाईएस्ट टोटल बन जा रहा है चेस करते हुए। खैर मैच का फैसला तो तभी हो गया था जब RCB ने टॉस जीत के बॉलिंग करने का फैसला किया कि आज RCB कितने रन से हारने वाली है। और मैंने पहले ही नहीं कहा था ये पैट कमिंस को कुछ मत करने दिया करो भाई, इसको सीधा ग्राउंड में उतारा करो, ना मैच से पहले कोई इंटरव्यू ना टॉस के टाइम पे, क्योंकि टॉस के टाइम पे बंदे ने बोल दिया कि दो सौ चालीस रन मुझे तो लग रहे हैं यहाँ पे कि बन जाएंगे आराम से, और आदेश मिल गया है नेता की तरफ से तो टीम वाले वो काम तो करेंगे ही, बट साथ में सैंतालीस रन एक्स्ट्रा गिफ्ट भी और दे दिए। कल वाले मैच में मैक्सवेल और सिराज दोनों ही नहीं खेल रहे थे, और इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ होगा कि बेंच पर बैठने वाले जो प्लेयर्स है वो ज्यादा खुश हैं जो प्लेइंग इलेवन में खेल रहे हैं। सिराज तो अपने बाहर ही मस्त देख रहे होंगे कि चलो भाई अच्छा है आज का मैच मैं नहीं खेल रहा, वरना ट्रेविस हेड से पहले मेरी सेंचुरी हो जाती। अरे तो क्या हो गया सिराज अगर आज का मैच नहीं खेल रहे, बाकी RCB के बॉलर्स किसी से कम है क्या? उन्होंने कोई कमी महसूस नहीं होने दी, और शुरुआत में अभिषेक शर्मा और ट्रेविस हेड ने जो बिना डिटर्जेंट, साबुन, किसी मतलब बिना कुछ लगाए ही धो दिया। अभी तक तो सिर्फ मैंने आपको बताया था कि नीली जर्सी में किसी को देख के ट्रेविस हेड मूड में आते हैं, लेकिन शायद उनका कोई सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है, पता नहीं क्यों आज आधी नीली जर्सी वालों को देख के भी पूरे सुताई के मूड में आ गए। आठ छक्के मारे, नौ चौके मारे, ढाई सौ का स्ट्राइक रेट और अपनी आईपीएल की पहली हंड्रेड भी उन्होंने इस मैच में बना दी। और, और यार बस इतना ही बोलूंगा, मेरी भी तो फिफ्टी करवा दो। नीचे देखो सब्सक्राइब बटन है, चेक करो, दबाया नहीं और बाद में भूल जाते हो तो अभी सब्सक्राइब कर लो, ऐसी वीडियोस आती रहेंगी। अरे हंड्रेड मारी तो मारी, साथ में जो सेलिब्रेशन है वो भी तेज तरार हंड्रेड मारने वाले यूनिवर्स बॉस की तरह। RCB की तरफ से डिमांड आ रही थी है ना कि लॉकी फर्ग्यूसन को खिलाओ, आज चार ओवर में बावन रन उन्होंने दिए, लेकिन हाँ दो इंपॉर्टेंट विकेट लिए क्लासन और ट्रेविस हेड के, और तीन सौ रन बनने से बचा दिया। अब ये क्या बोल रहा हूं मैं, टी ट्वेंटी मैच में तीन सौ रन इन्होंने तो कतई वनडे कर दिया इसे। ट्रेविस हेड के आउट होने के बाद क्लासन आए और भाई आज तो SRH के सारे के सारे जो बैट्समैन है चिन्नास्वामी को देख के बिल्कुल ड्रेसिंग रूम से सेट होके आए थे कि RCB के बॉलर्स का जो हाल किसी ने नहीं किया हम करेंगे आज, मतलब डबल पिटाई। अब्दुल समद कह रहे भाई मैं भी पीछे क्यों रहा हूं, दस बॉल में उन्होंने भी सैंतीस रन बना दिए और किस्मत कितनी बेकार है, मैं इसीलिए तो कह रहा हूं भाई आखिरी ओवर में यश दयाल ने मार्करम को आउट कर भी दिया, लेकिन पता क्या चला सेलिब्रेशन के बाद कि ये तो नो बॉल है। बिल्कुल शिद्दत से ठुकाई करने के बाद हैदराबाद ने अपना ही दो सौ सतहत्तर रन का रिकॉर्ड तोड़ के इस मैच में RCB के सामने 287 रन बना दिए। इनका अलग ही चल रहा है भाई, आईपीएल में टीम से एक दूसरे से कंपीट कर रही है, अपने आप से ही पता नहीं खुद का कौन सा कंपटीशन लगा के बैठे हैं। कंपटीशन वैसे RCB वालों का भी चलता है, लेकिन गाड़ी इनकी थोड़ा सा आपको पता ही है हर बार की तरह उल्टी चलती है। सबसे कम रन बनाना और सबसे ज्यादा रन देना आईपीएल में, ये क्या लगा रखा है RCB ने लोगों में अपना शेर है, ये शेर भी शर्मा के उतर के भाग के चला जाए अभी। चलो भाई बीस ओवर हो गए, 288 रन चाहिए अब RCB को मैच जीतने के लिए। और पता नहीं ऐसा अंदर से फीलिंग आ रही थी कि नहीं यार RCB आज कुछ करेगा, आज कुछ परफॉर्मेंस होगी RCB की टीम की। और फाफ डु प्लेसी और virat kohli ने काम तो किया भाई, इन्होंने हंड्रेड रन जो शुरुआत में इतनी तेजी से ठोके, और virat kohli जो यूजुअली थोड़ा सा धीरे धीरे खेलते हैं, लेकिन आज तो वो भी पूरा अटैकिंग मूड में थे। बस उस टाइम पे दिल टूट गया यार, मयंक मार्कंडे ने virat kohli का जो है बोल्ड मार दिया, और मतलब आज ऐसा लग रहा था virat kohli की सेंचुरी है, लेकिन दिल तो यहाँ भी टूट गए। कैप्टन साहब यानी कि पैट कमिंस इस मैच में फाफ डु प्लेसी को ही ले उड़े, जो लग रहा था कि शायद कुछ बढ़िया इनिंग खेल के RCB को मैच जिता सकते हैं। लेकिन अगर आपको कभी भी अपनी लाइफ में लगे कि आपकी किस्मत बेकार है तो जरा इस मैच में Will Jacks का विकेट देख लेना, ना रन बनाया ना कुछ किया भाई, नॉन स्ट्राइकर एंड पे ही ऐसा गंदे तरीके से रन आउट हुआ है। मैं तो कहता हूँ दुनिया में बैड लक होना एक तरफ और ये क्रिकेट में नॉन स्ट्राइकर एंड पर रन आउट इस तरीके से होना एक तरफ। लेकिन रुको रुको, इसके बाद मैच में एंट्री होती है दिनेश कार्तिक की, और क्या ठुकाई करी है इन्होंने, मतलब ऑलराउंडर असली में अगर किसी को बोलना है ना तो दिनेश कार्तिक को बोलो, चाहे बैटिंग करवा लो, चाहे विकेट कीपिंग करवा लो, चाहे कमेंट्री करवा लो। RCB वालों ने जितने छक्के ठोके उसमें से ज्यादा योगदान दिनेश कार्तिक की तरफ से आया भाई, और ढाई सौ के स्ट्राइक रेट से तिरासी रन। और सिर्फ इतना ही नहीं भाई, इस आईपीएल का सबसे लंबा एक सौ आठ मीटर का छक्का ठोका है डीके ने। दिनेश कार्तिक की रगों में तो पता नहीं कौन सा खून दौड़ने लगा जब से रोहित शर्मा ने बोला है कि भाई इस साल ही है वर्ल्ड कप, तो थोड़ी तैयारी वैयारी चल रही है क्या इनकी अब ये। और वैसे भी तो हर बार कही है, जैसी वर्ल्ड कप का सीजन आता है अंडरटेकर की तरह डीके पता नहीं कहां से जिंदा हो जाते हैं।
लेकिन चलो फिर भी ये बोलेंगे जितनी बुरी तरीके से RCB वाला मैच हार सकती थी वो वाला हाल नहीं हुआ। 20 ओवर में 262 रन्स बनाए उन्होंने डीके की वजह से, और अपना वो जो 263 वाला रिकॉर्ड है बस उससे एक रन पीछे रहे। और अगर गालियां पड़ने वाला काम किसी ने किया भाई RCB में, तो इस बार वो बैट्समैन नहीं, इस बार सारे बॉलर्स ही हैं, थोड़े तो बचा लेते रन। देखो यार मुझे RCB के हारने जीतने से तो कोई फर्क पड़ता नहीं है, लेकिन ये मैच में जो virat kohli को देख के दिल टूट रहा था यार, ये RCB वाले ना बॉलर्स ना बैट्समैन ना कोई भी मैनेजमेंट डिजर्व नहीं करता यार। बंदा हर मैच में रन बना के देगा और तुमसे खुद कुछ नहीं होके दे रहा। इस पूरे आईपीएल में अगर RCB की परफॉर्मेंस को समराइज करना हो तो ये काफी है फिर आपके लिए।
अरे क्या हो गया इसको, ये उल्टा कैसे जा रहा है, उल्टा कैसे जा रहा है ये?
चलो यार अब मैं भी चलता हूँ क्योंकि मेरा दोस्त है वो कोमा में है, RCB का फैन, उसको दोबारा से जगा के ये न्यूज़ देके दोबारा से कोमा में डालना है। और आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना भाई, ऐसा कंटेंट चैनल पे आता रहता है। और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।